तो आज करने वाले हैं Quick Revision आपके acid bases and salt chapter का। चैप्टर टू है केमिस्ट्री का। फर्स्ट चैप्टर का ऑलरेडी वीडियो डल चुका है, आप लोग जाकर के चैनल पर देख सकते हो। बीस मिनट का वीडियो है, बहुत आराम से आप देख सकते हो। इसको भी मैं जल्दी कोशिश करूँगी बाइंड अप करने की, जिससे लंबा ना हो पाए और आपका जल्दी से पूरे चैप्टर का बहुत अच्छे से रिवीजन हो जाए, कुछ भी छूटे ना। ठीक है, तो हाय एवरीवन, अब शुरू करते हैं आपका acid bases and salt chapter. तो देखो यहाँ पर मैं आपको मैंने काफ़ी कुछ चीज़ें ऑलरेडी अंडरलाइन कर दी हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पर जब हम बात करेंगे इंडिकेटर्स की, तो इंडिकेटर्स क्या होते हैं और इंडिकेटर्स में जैसे लिटमस कैसे बनता है, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि पर्पल डाई होता है, पर्पल कलर का होता है और जो लीचेन प्लांट होता है उससे बनता है। तो केवल लिटमस ही नहीं होता है, कुछ नेचुरल इंडिकेटर्स भी होते हैं, ये भी याद रखना। जैसे रेड कैबेज लीव्स है, टर्मरिक है, ये सब ये नहीं पूछा जाता है जनरली, लेकिन फिर भी एक बार नज़र ज़रूर मार लेना। और इनको एसिड बेस इंडिकेटर्स कहते हैं क्योंकि ये एसिड और बेस टेस्ट करने के काम में आते हैं। फिर ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स जो होते हैं वो भी ध्यान रखना। कुछ ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स जैसे अनियन का बनाते हैं या आपका कोई भी जो वनीला वगैरह एसेंस डाल करके चेक करते हैं, तो उसमें ये ध्यान रखना कि एसिड में स्मेल वैसी रहेगी, कोई चीज़ नहीं आता है, लेकिन बेस के केस में स्मेल वैनिश हो जाती है। ठीक है, फिर understanding the chemical properties of acids and bases, इस केस में सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पर कि कुछ सैंपल दिए थे, इनका ध्यान रखना। कलर क्या होता है, कलर चेंज चेंज कभी कभी पूछा जाता है कि फिनोफ्थलीन में सपोज एसिड का कलर क्या होगा या बेस का क्या होगा या मिथाइल ऑरेंज में। लिटमस में तो आपको पता ही रहता है। ठीक है, यहाँ पर ये अनियन वाला आपका दिया हुआ है कि अनियन से कैसे आप बनाते हो ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। तो वनीला, अनियन, क्लोव, इन सब में जब भी होगा इतना ही ये सब नहीं आता है कैसे बनता है, आपसे सिर्फ स्मेल पूछी जा सकती है कि स्मेल कैसी रहेगी। तो ध्यान रखना कि एसिड में चेंज नहीं होगी, बेस में चेंज होगी भी लिख सकते हो और वैनिश the smell. ठीक है, अब how do acid bases react with metal, यहाँ पर मेटल के साथ में एसिड और bases की रिएक्शन है, ये ध्यान रखो। जब भी एसिड और बेस मेटल से रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस तो निकल इवॉल्व होती है, साथ में एक salt की फॉर्मेशन भी होती है। जो यहाँ पर एक एक्टिविटी दी हुई है यहाँ पर जिंक ग्रैन्यूल और सल्फ्यूरिक एसिड की, जो कि आपने पहले भी देख रखी है। हाइड्रोजन गैस निकल जो है इवॉल्व होगी यहाँ पर, और जब आप इसको टेस्ट करोगे तो ये आपका बर्न होगी विद द पॉप साउंड और बबल्स आपको गैस के यहाँ पर दिखते हैं। पर जब आप यही चीज़, ये वर्ड इक्वेशन भी ध्यान रखा करो, जिससे तुम्हें एकदम से याद आ जाए कि आपने क्या बनाना है और क्या रिएक्टेंट्स हैं आपके, क्या प्रोडक्ट बनने हैं। साथ ही जब बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तब भी ध्यान रखो salt और हाइड्रोजन गैस ही इवॉल्व होती है। सोडियम जिंकेट का फार्मूला याद कर लेना, कई बार बच्चे भूल जाते हैं ये फार्मूला, तो इसको याद कर लेना, N A two Z N O two होता है। ठीक है, और रिएक्शन बैलेंस करने का ध्यान रखना, और रिएक्शन यदि बैलेंस करने को कभी भी आए पेपर में तो ध्यान रखना उसको बहुत ध्यान से बैलेंस करना।
क्योंकि गलत कर दिया आपने, एक भी जगह आपका नंबर गलत हो गया तो उसमें फिर ज़ीरो मिलता है, उसमें कोई ये नहीं है कि हाफ मार्क मिल जाएगा या वन फोर्थ मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट है आपका how do metals carbonates and metal hydrogen carbonate react with acid, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ये भी आपको ध्यान रखना है इस रिएक्शन का कि इसमें आपका salt, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड जो है, जब हम फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर में इसका टेस्ट करते हैं, जब इसको टेस्ट करते हैं तो ये लाइम वाटर मिल्की होता है। तो ये भी पूछा जाता है क्यों होता है मिल्की, या जब एक्सेस में पास करते हैं तो वो मिल्कीनेस क्यों ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो ये सब याद रखना है। तो ये आप जो एक्टिविटीज़ है ना, इनको ज़रूर पढ़ लेना, छोड़ना मत इनको। और जो कार्बन डाइऑक्साइड की रिएक्शन है, जब लाइम वाटर में पास किया जाता है तो ये रिएक्शन होती है आपकी, ये ध्यान रखना है आपको, रिएक्शन ये है आपकी। और इसके साथ ही जो आपका फॉर्मूला है कैल्शियम कार्बोनेट का, वही वाइट प्रेसिपिटेट बनता है, उसकी वजह से ये मिल्की कलर होता है। और जब हम इसको ज़्यादा मात्रा में एक्सेस में पास करते हैं तो क्या होता है, जो इनसॉल्युबल salt बना था वो सॉल्युबल में चेंज हो जाता है, ठीक है। यहाँ देख रहे होंगे ये प्रीवियस रिएक्शन का कार्बन डाइऑक्साइड और पास कर दिया तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनता है जो कि सॉल्युबल होता है, और इसलिए वो हमें जो वाइट कलर था डिसअपियर हो जाता है यहाँ पर। ये आपकी वर्ड इक्वेशन दिखाई है सेम। फिर how do acids and bases react with each other, दोनों आपस में कैसे करते हैं पता है कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है यहाँ पर। डेफिनेशन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की, ये एक्टिविटी भी एक पढ़ लेना कि किस तरह से एक्टिविटी दी हुई है, कि क्या आपका होगा जब आपने जैसे एन ए ओ एच लिया है तो उसमें फिनोफ्थलीन को ऐड किया, पता है पिंक कलर होगा। फिर जब आप एच सी एल को ऐड करोगे तो वो चेंज हो जाएगा कलर, ठीक है। और यदि ज़्यादा मात्रा में किया आपने एच सी एल तो कलरलेस हो जाता है। उसके बाद में फिर आपने यदि बेस को ऐड किया फिर पिंक हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से एक्टिविटी है। तो ये न्यूट्रल कर देता है दोनों एसिड और बेस मिल करके, इसीलिए वो फिनोफ्थलीन जो आपका फिनोफ्थलीन है उसके कलर में जो चेंज दिख रहा है वो इस वजह से दिखता है। अब यहाँ पर ये रिएक्शन दी हुई है, देखो एसिड बेस की, ये रिएक्शन आप लर्न कर लेना। फिर आपका मेटेलिक ऑक्साइड्स विद एसिड, ये ध्यान रखना मेटेलिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं, बेसिक होते हैं नेचर में, तो इनकी रिएक्शन एसिड के साथ होगी और फिर वो जो रिएक्शन एसिड के साथ होगी वो कैसी होगी आपकी कि salt एंड वाटर बनेगा, यानी मेटेलिक ऑक्साइड्स कैसे होते हैं, बेसिक होते हैं नेचर में। तो ये आपकी रिएक्शन है metal oxide plus acid salt and water. ये मैंने यहाँ पर एक रिएक्शन लिख करके भी दिखाई है जो कि आपकी ये एक्टिविटी वाली रिएक्शन है, copper oxide and dilute hydrochloric acid जब रिएक्ट करते हैं तो आपका कॉपर क्लोराइड एंड वाटर बना। फिर यहाँ पर आपका दूसरा दिया हुआ रिएक्शन यदि आपका नॉन मेटेलिक बेस के साथ में रिएक्शन होती है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड और बेस के साथ में होगी, क्योंकि नॉन मेटेलिक ऑक्साइड क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं। यहाँ पर भी ये आपको जो एग्जाम्पल दिया है उसकी रिएक्शन मैंने यहाँ पर लिख दी है। यहाँ पर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है जो कि एक बेस है, रिएक्ट कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड से, प्रोड्यूस कर रहा है salt जो कि कैल्शियम कार्बोनेट है, वाटर। फिर ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, इनको मत भूलना करना।
इन्हें भी करना है। What do you do all acids and all bases have in common. तो ये तुम्हें पता है कि जो एसिड और बेस होते हैं ना वो आयन में डिसोशिएट होते हैं। पता है तुम्हें एसिड जो होते हैं वो एच प्लस आयंस में और bases O H minus ion में डिसोशिएट होते हैं। तो जब भी एसिड bases हम एक्वा सॉल्यूशन बनाएंगे तो वो डिसोशिएट करेंगे और तब वो हेल्प करेंगे आपके करंट के फ्लो को या करंट को पास करने में, और बल्ब ग्लो होगा। ये ध्यान रखना है तुमको कि एसिड bases में ये चीज़ कॉमन होती है, दोनों के केस में हम देखेंगे बल्ब ग्लो हो रहा है। लेकिन ये भी कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन में कि ग्लूकोज या अल्कोहल क्यों नहीं होते हैं, तो क्योंकि ये आयंस में डिसोशिएट नहीं होते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने देखो हाईलाइट इसीलिए पहले से कर दिया जिससे कि इस समय वीडियो बनाते समय देर ना लगे। What happens to an acid और a base in a water solution, ये रिएक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हमने यहाँ पर सब कुछ ड्राई रखा है, ठीक है, कॉन्सेंट्रेटेड एसिड लिया था इसमें एक्टिविटी में, एक्टिविटीज़ नहीं भूलना है क्योंकि एक्टिविटी बेस पर बहुत क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, बेस्ड ऑन एक्टिविटीज़। तो ये एन ए सी एल लिया है, दोनों ड्राई हैं, ड्राई गैस बनी यहाँ पर एच सी एल। उस समय लिटमस पेपर का कलर चेंज नहीं हुआ था, और क्योंकि यहाँ पर हमने एक, अ, गार्ड ट्यूब भी लगा रखी है जो कि कैल्शियम क्लोराइड की होती है, ये इंपॉर्टेंट है कि इसका फंक्शन क्या है, it absorb all the moisture, ठीक है। लेकिन जब हमने यहाँ पर इसको गीला किया लिटमस पेपर को, तो क्या हुआ, मॉइस्ट लिटमस पेपर जो है वो आपका कलर चेंज कर देगा, जिससे क्या शुरू हुआ कि जो एच सी एल गैस है वो जब वाटर में मिक्स हुई तब जा कर के उसने एसिडिक करेक्टर शो किया, यानी कि केवल पानी में ही एसिडिक करेक्टर शो होता है, ड्राइनेस में नहीं होगा। ठीक है, कोई भी ड्राई गैस है तो वो एसिडिक करेक्टर शो नहीं करेगी। तो यहाँ पर ये सब रिएक्शंस हैं और किस तरह से ये वाटर के मीडियम में एच थ्री ओ आयन जो कि हाइड्रोनियम आयन कहलाते हैं वो बनते हैं, और लाइक क्लोरीन आयन्स यहाँ पर बने हैं यदि हम एच सी एल की बात करते हैं तो। उसी तरह bases हैं, बेस भी क्या होगा वाटर में एक्वस सॉल्यूशन में ही डिसोशिएट होंगे, ये चीज़ याद रखना है आपको। और कैसे डिसोशिएट होते हैं ये यहाँ पर आपकी रिएक्शंस हैं जो आपको अच्छे से रिवाइज कर लेनी है, देख लेना है इनको। फिर सारे bases जो हैं वो डिसॉल्व नहीं होते हैं, इसलिए जो एल्कलीज हैं वो तो सब बेस होते हैं, लेकिन सारे बेस एल्कली नहीं होते हैं। इनका नेचर क्या होता है, सोपी होते हैं, टच में बिटर होते हैं, कॉरोसिव होते हैं। फिर यहाँ पर कि किस तरह से एसिड और बेस मिल करके salt और वाटर बनाते हैं, तो यहाँ पर एक रिएक्शन तुम्हें दिखाई हुई है H X plus M O H. यहाँ पर एक्स और एम क्या है, ये तो salt बना लेना है, और ये एच ओ एच मिल करके क्या बना रहे हैं आपके वाटर, तो रिएक्शन शो हुई है। फिर यहाँ पर ये एक्टिविटी है कि किस तरह से आप एसिड को डाइल्यूट करोगे, जो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है उसको हम डाइल्यूट कैसे करते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर तुम्हें ये ध्यान रखना है कि एसिड को ड्रॉप वाइज डाला जाता है कांस्टेंट स्टरिंग के साथ में, क्योंकि ये बहुत ही हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। और जब आप इसको पानी में ड्रॉप बाई ड्रॉप डालते हो तो क्या होता है, जो हीट है वो एब्जॉर्ब होती जाती है और उतना ज़्यादा उसका इफेक्ट नहीं होता है। लेकिन यदि आप सीधे पानी को डाल दोगे एसिड में तो वो स्प्लैश आउट करेगा और बर्न कॉज करेगा। ये केवल एक एसिड के साथ ही नहीं होता है, यदि बेस होगा कॉन्सेंट्रेटेड तो उसमें भी होगा। क्यों? क्योंकि वो भी बहुत ही कॉरोसिव होते हैं, जैसे sodium hydroxide sodium hydroxide pellets जो होती हैं वो भी बहुत कॉरोसिव होती है नेचर में, ठीक है। फिर यदि आप मिक्स करते हो एसिड और बेस को, उसमें वाटर यदि मिक्स करते हो तो क्या इम्पैक्ट होता है आयंस पर? यदि एसिड में करते हो तब क्या होता है, बेस में करते हो तो क्या होता है? तो पर यूनिट वॉल्यूम क्या होगा, आयंस डिक्रीज करेंगे। In case of acid hydronium ions, in case of base hydroxide ions. तो ये क्वेश्चन जो आते हैं जो पीछे आपके इंटेक्स्ट में दिए भी हैं, तो ये पढ़ लेना क्वेश्चन और इन सब के आंसर्स रिवाइज कर लेना अच्छे से। फिर how strong are the acids of base, तुम्हें पता है कि जितने ज़्यादा हाइड्रोनियम आयन या हाइड्रोजन आयन में डिसोशिएट होगा एसिड उतना स्ट्रॉन्ग होगा, जितने कम में उतना ही वीक होगा। उसी तरह से बेस का होता है। तो ये इसका आंसर आपको इस तरह से कर लेना है। फिर यहाँ पर वो कौन सा स्केल होता है जिससे हम कंसंट्रेशन एच आयंस की मेज़र कर सकते हैं, वो आपका पीएच स्केल होता है, ठीक है। इसमें पीएच में एच तो हाइड्रोनियम आयन के लिए या हाइड्रोजन आयन के लिए, और पी किसके लिए, पोटेंस के लिए। और ज़ीरो से लेके आपका फोर्टीन तक का ये पीएच स्केल होता है, सेवन पे न्यूट्रल होता है। जैसे जैसे हम ज़ीरो की तरफ जाते हैं, यानी कि सेवन से नीचे जाने पे एसिड नेचर जो होता है, एसिडिक नेचर बढ़ता है, और सेवन से ऊपर जाने में बेसिक नेचर इंक्रीज़ करता है। और ये देखो, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि क्या यदि कोई एक एसिड है तो उसमें ओ एच आयंस होंगे या नहीं होंगे, या फिर यदि कोई बेस है तो उसमें एच आयंस होंगे या नहीं होंगे। ये डायग्राम ध्यान रखना। यदि हाइड्रोजन आयन है यहाँ पर तो ओ एच आयंस भी है, लेकिन वो बहुत कम मात्रा में है, इसलिए वो एसिडिक नेचर शो करता है। उसी तरह बेस के केस में जो बेस होगा उसमें भी एच आयंस होंगे जो दिख रहा है यहाँ पर, लेकिन वो बहुत कम होते हैं, इसलिए वो हाइड्रोक्साइड आयन के कंपैरिजन में इसलिए वो बेसिक नेचर शो करता है। अब आते हैं यहाँ पर ये टेबल, ये भी मैंने फिल कर दी है जो कि तुम्हें हेल्प करेगी रिवाइज़ करने में, इसको आप रिवाइज़ कर लेना। फिर यहाँ पर इन सब का थोड़ा सा दिमाग में ही सारे डायग्राम्स रखना कि कहाँ पर आपका गैस्ट्रिक जूस का क्या है, पीएच लेमन जूस का, क्योंकि जो एनसीईआरटी में वहाँ से तो कुछ भी पूछ ही सकते हैं वो, ठीक है। तो इनको आप ध्यान रखोगे। मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का टेन है, प्योर ब्लड का सेवन पॉइंट फोर है। फिर strength of acids and base किस पर डिपेंड करती है, नंबर ऑफ एच आयंस और ओ एच आयंस प्रोड्यूस, जो मैंने पहले ही कहा आपसे। Acid that give more H ions are said to be strong acids and less H ions means weak acid. Same होगा आपका बेस के साथ में। फिर importance of pH in everyday life, ठीक है, ये सब आप ध्यान रखोगे। Are plants and animals pH sensitive, ये मैंने अंडरलाइन कर दिया है, ध्यान रखना कि रेन वाटर की पीएच यदि 5.6 हो जाती है तो उसको हम एसिड रेन बोलते हैं, और इसका सर्वाइवल पर एक्वेटिक लाइफ की बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, ठीक है। सर्वाइवल डिफ़िकल्ट हो जाता है यदि रेन का, ऐसे एसिड रेन का पानी रिवर्स में आ जाता है, क्योंकि जो एक नॉर्मल पीएच रेंज में रहने वाले होते हैं हम लोग, ऑर्गेनिजम्स और जितने भी एनिमल्स होते हैं। फिर सॉइल की जो पीएच है उसका क्या होता है, आपको इस तरह क्वेश्चन आता है कि यदि एसिडिक सॉइल है तो जैसे फार्मर है उसको क्या ऐड करना चाहिए, तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं आपको कर लेने हैं। फिर pH in our digestive system, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें हमारे पीएच का क्या रोल है, या फिर हमारे जो दांतों में यदि पेन होता है तो वो किस वजह से होता है। ये दोनों चीज़ें जो आपका pH change in as the cause of tooth decay, दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप पढ़ लेना अच्छे से। अब मैं हर चीज़ पढ़कर नहीं बताऊंगी, मैंने ऑलरेडी अंडरलाइन कर दिया है, ठीक है, जो हाईलाइट कर दिया है। Self defence by animals and plants through chemical warfare, ये भी कर लेना, ठीक है। यहाँ पर भी मैंने कर दिया अंडरलाइन इसको हाईलाइट की जो डॉग प्लांट है वो हेल्प करता है रब करने पर जब हमको कोई नीटल जो प्लांट है वो पियर्स कर जाता है जैसे, ठीक है, जो कि एक वाइल्ड प्लांट है। फिर ये टेबल लर्न कर लेना, राइट, कौन सा एसिड होता है। अब ये क्वेश्चंस आप करोगे। फिर अब मोर अबाउट सॉल्ट्स में आपका फैमिली ऑफ सॉल्ट्स, देखो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये सारे फार्मूला एक बार बनाकर देख लेना, और उसके बाद में ये भी ध्यान रखना है कि इसमें कौन से सॉल्ट जो है वो एसिडिक है या बेस है, क्यों है एसिडिक क्यों है बेस, ये ध्यान रखना कि जब कोई सॉल्ट एसिड या बेस बनता है तो यदि स्ट्रॉन्ग एसिड होगा और वीक बेस के साथ में रिएक्शन हो रही है उसकी तो एसिडिक सॉल्ट बनेगा, और वीक एसिड यदि स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में रिएक्शन करेगा तो बेसिक सॉल्ट बनेगा, यदि दोनों स्ट्रॉन्ग हैं तो फिर न्यूट्रल बनेगा, जो कि आपका यहाँ पर ये लिखा हुआ भी है, ध्यान रखना इस चीज़ का। अब यहाँ पर आते हैं हम कुछ सॉल्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि आपका जो एन ए सी एल है वो बहुत सारे आपके जो डेली यूज़ के मटेरियल्स हैं उनके लिए यूज़ होता है बनाने में, लाइक सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका दूसरा नाम caustic soda भी होता है, ध्यान रखना। baking soda सबके केमिकल नेम कॉमन नेम याद रखना, washing soda, Bleaching powdwer, इन सब में इसका यूज़ होता है एन ए सी एल का, राइट। अब सोडियम हाइड्रोक्साइड कैसे बनता है, ये ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है, रिएक्शन क्या है यहाँ पर, क्या कैथोड पर कलेक्ट होता है, क्या एनोड पर कलेक्ट होता है, और इन सब के जो यूजेज हैं जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर हाईलाइट कर दिए हैं, इनको पढ़ लेना, याद कर लेना। फिर Bleaching powdwer कैसे बनता है, ठीक है, ऊपर हमने देखा था क्लोरीन मिला, उसी क्लोरीन गैस को यहाँ पर यूज़ किया जाता है Bleaching powdwer बनाने के लिए, किसके साथ में, ड्राई स्लेक्ड लाइम, यहाँ पर ध्यान रखना ये ड्राई स्लेक्ड लाइम है। उसके बाद में यहाँ पर इनके यूजेस हैं, इनको भी याद रखना। और बेसिक baking soda क्या होता है, ये आपका N A H C O three जो कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं।
ये आपका बेसिक होता है नेचर में, ये कुकिंग को फास्ट करने में भी काम आता है। इसकी रिएक्शंस दोनों याद करना है आपको। इसके बाद में इसकी यूजेस याद करना है। फिर जो हमारा बेकिंग पाउडर बनता है उसमें टार्ट्रिक एसिड क्यों मिलाया जाता है, ये याद रखना है आपको, राइट। अब आते हैं आपका washing soda क्या होता है। washing soda देखो कई बार पूछा जाता है कि यदि कोई एमसीक्यू क्वेश्चन है उसमें सिंपली ऐसे ही पूछ लिया जाता है। ऑप्शन में मान लो आपको N A two C O three दिया हुआ है, लेकिन N A two C O three dot ten H two O नहीं दिया है, ठीक है। तो ये भी आपका washing soda का फार्मूला है, ये भी washing soda का है। ये वाला आपका हो जाता है एनहाइड्रस, इसको क्या कहोगे आप, एनहाइड्रस, जबकि इसको आप कहोगे हाइड्रेटेड। ये अंतर होता है दोनों में, राइट। अब आते हैं आगे, यहाँ पर ये रिएक्शन कर लोगे। फिर यहाँ पर है कि क्या ये क्रिस्टल वेट होते हैं, तो ऐसा नहीं है, ये वेट नहीं होते हैं, इसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, राइट, जो कि आप आगे यहाँ पर ये पढ़ोगे। Are the crystal of salt really dry. Uses of washing soda बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें ये परमानेंट हार्डनेस वाला तो बहुत बार पूछा जाता है, और बाकी आपको बाकी भी लर्न कर लेने हैं। फिर यहाँ पर जो कॉपर सल्फेट वाली एक्टिविटी दी है, ये copper sulphate solution and dry boiling tube में लोगे आप तो वाटर के मॉलिक्यूल जब निकलेंगे तो आपका कॉपर सल्फेट वाइट हो जाता है, फिर ड्रॉप डालते हो पानी की तो वो ब्लू हो जाता है। तो इस तरह से करके ये एक्टिविटीज़ वगैरह पढ़ लेना, आपका क्या ऑब्जर्वेशन है यहाँ पर, ये सब इसमें पूछा है। फिर यहाँ पर वाटर क्रिस्टलाइजेशन की डेफिनेशन दी है, इसको लर्न कर लेना, एग्जाम्पल्स में ये सारे आपका लर्न कर लेना। एट लास्ट यहाँ पर आता है आपका plaster of Paris. Plaster of Paris में क्या आपका इसका फार्मूला होता है C S O four dot ten half H two O. और यहाँ पर ध्यान रखना, जब gypsum को हम थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पर हीट करते हैं तब वाटर मॉलिक्यूल वो लूज़ करता है और तब वो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो कि plaster of paris से बन जाता है। plaster of paris के कुछ यूजेस होते हैं, उनको लर्न कर लेना। उसको फिर से हम gypsum में कैसे कन्वर्ट करेंगे, जब one and half molecule of water react करता है फिर से वो gypsum में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो इन सब चीज़ों को याद कर लेना। एक क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से only half of water molecule is shown to be attached as water of crystallization, कि क्यों केवल हाफ दिखा है, इसका मतलब क्या है कि किस तरह से कैसे कोई हाफ मॉलिक्यूल ले सकता है, ये आपसे पूछा है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये है कि क्या होता है कि जो दो फार्मूला यूनिट होते हैं सी एस ओ फोर की, वो शेयर करती है वन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। तो इस तरह से इसको भी लर्न कर लेना, ठीक है। फिर इसके यूजेस जो होते हैं कि making toys, material for decoration, इन सब में इसका यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया आपका कंप्लीट चैप्टर। क्वेश्चंस फिर से ये सारे क्वेश्चन भी आप लर्न करोगे। साथ ही what you have learn हमेशा पढ़ लेना, हर चैप्टर का बहुत काम आता है, और सारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी, क्योंकि एनसीईआरटी में तो बेटा कुछ छोड़ना ही नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, एक एक लाइन एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोगों ने तो पहले से पूरा पढ़ा होगा, तो अब तो रिवीजन करना है, इसलिए मैंने हाईलाइट कर दी है चीज़ों को, तो एटलीस्ट उनको देखना मत भूलना जो कुछ भी हाईलाइटेड है। तो आप मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you. I hope आपको अच्छे से वीडियो समझ में आया होगा और आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और कुछ भी पूछना हो तो कमेंट में पूछ सकते हो।
So thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।